प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? स्वस्थ ही होंगे। हमने नादान दोस्त का भाग एक और भाग दो पढ़ लिया है। आज हम पढ़ेंगे भाग तीन। चलो शुरू करते हैं। चार बजे यकायक श्यामा की नींद खुली, किवाड़ खुले हुए थे। वह दौड़ी हुई कार्निस के पास आई और ऊपर की तरफ़ ताकने लगी। टोकरी का पता न था। संयोग से उसकी नज़र नीचे गई और वह उल्टे पाँव दौड़ती हुई कमरे में जाकर ज़ोर से बोली, भैया, अंडे तो नीचे पड़े हैं, बच्चे उड़ गए। केशव घबराकर उठा और दौड़ा हुआ बाहर आया। तो क्या देखता है कि तीनों अंडे नीचे टूटे पड़े हैं और उनसे कोई चूने की सी चीज़ बाहर निकल आई है। पानी की प्याली भी एक तरफ़ टूटी पड़ी है। जब चार बजे एक श्याम, श्यामा की नींद खुली तो वह किवाड़ खोलकर बाहर आई। उसने दौड़ती हुई कानिस के पास आई तो वहाँ पर क्या देखती है, ऊपर टोकरी पे उसकी नज़र पड़ती है तो टोकरी वहाँ पर नहीं थी और अंडे भी नीचे गिरे हुए थे और बच्चे वहाँ पर नहीं थे। तो केशव घबराकर दौड़ता हुआ बाहर आया। उसने देखा कि वहाँ पर प्याली भी जो रखी हुई थी वो भी टूटी पड़ी है और अंडे भी नीचे गिरे हुए हैं। तो उसके उसके चेहरे का रंग उड़ गया। सहमी हुई आँखों से ज़मीन की तरफ़ देखने लगा। श्यामा ने पूछा, बच्चे कहाँ उड़ गए भैया? केशव ने करुण स्वर में कहा, अंडे तो फूट गए। श्यामा, और बच्चे कहाँ गए? केशव, तेरे सर में देखती नहीं है, अंडों में से उजला उजला पानी निकल आया है। वही तो दो चार दिनों में बच्चे बन जाते। माँ ने सोटी हाथ में लिए हुए पूछा, तुम दोनों वहाँ धूप में क्या कर रहे हो? श्यामा ने कहा, अम्मा जी, चिड़िया के अंडे टूटे पड़े हैं। श्यामा ने आकर टूटे हुए अंडों को देखा और गुस्से से बोली, तुम लोगों ने अंडों को छुआ होगा। जब केशव ने देखा कि वहाँ पर अंडे भी नहीं हैं तो उसके चेहरे का रंग उड़ गया। वो सहमा हुआ ज़मीन की तरफ़ देखने लगा। तो श्यामा ने पूछा कि बच्चे कहाँ उड़ गए भैया? तो केशव ने करुण स्वर में कहा, अंडे तो फूट गए। श्यामा ने कहा कि बच्चे कहाँ गए फिर? तो केशव को उस समय गुस्सा आ गया और गुस्से में बोला कि तेरे सर पे गए और अंडों को देखता हुआ वो भी सहम गया। माँ ने जब गुस्सा आया माँ को तो सोटी हाथ में लेना, यानी एक पतली सी छड़ी हाथ में ली और उनसे कहा कि तुम दोनों यहाँ धूप में क्या कर रहे हो? चलो अंदर चलो।
तो अब तो श्यामा भैया पर जर, जरा सी भी तरस न आया। उसी ने शायद अंडों को इस तरह रख दिया कि वह नीचे गिर पड़े। इसकी उसे सजा मिलनी चाहिए। बोली, इन्होंने अंडों को छेड़ा था अम्मा जी। माँ ने केशव से पूछा, क्यों रे? केशव भीगी बिल्ली बना खड़ा रहा। माँ, तू वहाँ पहुँचा कैसे? तो यहाँ पर श्यामा जब भैया जरा, भैया पर जरा सी भी दरस, तरस नहीं आई उसको, उसने कहा कि अंडे तुमने कहाँ रख दिए? तो तुमने ही नीचे उसे गिरा दिया होगा। तो इस समय आ, दोनों को इसकी उस, उसकी माँ ने कहा कि दोनों को इसकी क्या मिलनी चाहिए? सज़ा मिलनी चाहिए। तुम दोनों ने ही अंडों को छुआ। श्यामा चौकी पर स्टूल रखकर चढ़े अम्मा जी। केशव तू स्टूल थामे नहीं खड़ी थी। श्यामा तुम्ही ने तो कहा था। माँ तू इतना बड़ा हुआ तुझे अभी इतना भी नहीं मालूम कि छूने से चिड़ियों के अंडे गंदे हो जाते हैं। चिड़िया फिर उन्हें नहीं सेती। श्यामा ने डरते डरते पूछा तो क्या चिड़िया ने अंडे गिरा दिए हैं अम्मा जी? माँ, और क्या करती? केशव के सिर पर इसका पाप पड़ेगा। हाय हाय, तीन जाने ले ली दुष्ट ने। केशव रोनी सूरत बनाकर बोला, मैंने तो सिर्फ़ अंडों को गद्दी पर रख दिया था अम्मा जी। माँ को हँसी आ गई, मगर केशव को कई दिनों तक अपनी गलती पर अफसोस होता रहा। अंडों की हिफाजत <clears throat> करने के जोग में उसने उनका सत्यानाश कर डाला। इसे याद कर वह कभी कभी रो पड़ता था। दोनों चिड़िया वहाँ फिर न दिखाई दी। अब श्यामा जब चौकी पर स्टूल रखकर चढ़े तो अम्मा जी से पूछा उसने, केशव, तू स्टूल थामे नहीं खड़ी थी? तो श्यामा, तुम्ही ने तो कहा था। तो ऐसी करके वो दोनों आपस में वो करने लगते हैं अपनी गलती को। जब उन्होंने देखा कि अंडे तो टूट गए तो वो डरते डरते बोली कि अंडे तो नीचे गिर गए थे। तो दोनों को इस बात पर माँ को भी गुस्सा आया और माँ ने उन्हें डांटा कि इसका पाप केशव के सिर पर पड़ेगा क्योंकि केशव ने ये सब काम किया है। तो केशव को भी रोनी सूरत यानी अपना छोटा सा मुँह बनाकर वो भी खड़ा हो गया और उसको उसने कहा कि आपने तो कहा था कि जब अंडे रखते हैं तो उसके नीचे गद्दी रख देते हैं। तो माँ को भी हँसी आ गई। माँ ने कहा कि यह तुम दोनों की गलती है, ऐसा नहीं करते, तुम्हें इतना नहीं पता कि तुम इतने बड़े हो गए और आ, हाथ को हाथ से छूने पर अंडे खराब हो जाते हैं। तुमने दोनों ने इन अंडों का सत्यानाश कर दिया, यानी तुम दोनों की गलती से अंडे खराब हो गए। तो उनको भी अपनी गलती का एहसास हुआ, वो नहीं जानते थे, उनको लगता था कि हम क्या कर रहे हैं, अंडों की सुरक्षा कर रहे हैं। लेकिन इस तरह से वो अंडे उनके हाथ से छूने से वो ख़राब हो गए और चिड़िया उन पर फिर दोबारा नहीं दिखाई दी। इस बात की गलती का एहसास उनको भी होता है। तो बच्चों, ये प्रेमचंद चंद जी की कहानी आपको कैसे लगी, आप अपने शब्दों में इसको ज़रूर लिखना। तो एक प्रश्न का आंसर भी देंगे आप। केशव और श्यामा चिड़िया के अंडों की, केशव और श्यामा ने चिड़ियों, चिड़िया के अंडों की रक्षा किस प्रकार से की, या उन्होंने अंडों की रक्षा की या नादानी की?